अधर है थोड़े दो कपल है और उनका चालो होंगा खुछ तो भी तो इसलिए अपन नई तो हैलो गाइस वेलकम टू माई निव व्लॉग तो गाइस आज का व्लॉग इसा है कि सबसे बड़ा पैसा है तो गाइस आज होली और आप सबको हैप्य होली तो गाइस अभी आपको एक चीज दीखा था हो देखो तो गाइस उदर होली की लक्डिया जमा कर रहे और जमा हो गए बारिक-बारिक कर रहे उसको अब आपन चलेंगे जो जिस जंगल के पास अपन रुके थे और एक डिशरा रास्ता उदर जा रहा था तो गाइस अपन उदर आपन घर से निकल गए और आज अपने को जल्ली मतलब जल्ली जाना पड़ेगा क्योंकि शे बद गए इसरी और और क्या अभी चलेंगे तोड़ा जल्ली और शाट्टर लेना पड़ेगा आपने आगे से जलो कैसे आगे मिलते हैं तो गाइस यह वाला रास्ता है जो में रास्ती मतलब रात को आया था और यह रास्ता भी बहुत ही ज्यादा खराब है इसलिए उस दिन रात को ब्लाग नहीं बना पड़ा नहीं बना सका और उस दिन आपन वो जो जंगल देखा देरा जंगल के पास गये जब इधर से शॉटकट एक रास्ता है वह आपका आगे जाके पता ही चलेगा तो गाइस यह एक रास्ता है शॉटकट वाला और अपन इस रास्ते से चलेंगे अभी आगे अभी उस दिन अपन इधर रुके थे हैं वह उदर जगा है उदर रुके थे और यह से उस दिन की पाड़ जंगल की पाड़ गोलते हैं तो गाइस अभी अपने को आगे जानेगा आप वह रास्ता आपको बताता हूं जो मेरे गाव के उनको पहले बता दे रहा हूं कोई कमेंट करेगा रहें कि हमको पता है यह रास्ता वोलके तो गाइस अभी आपना आगे चलेंगे तो गाइस यह है रास्ता जो इस पाड़ के पीछी जाता है और यह रास्ता अपनी पार है यह डैम की और जो पहले रास्ता बहुत ही ज्यादा खरब गया है इसलिए इसलिए यह रास्ता अच्छा हो गया तो पहले यह बहुत ही खरब रास्ता था यह अब इधर पुरे डैम की इंडिंगी लगेंगी तो थोड़ा अब आगे चलेंगे थोड़ा यह तो ग्राइज अभी आपन आगे है पार्ड के पीछे और अभी थोड़ा ऐसा ही दूर है एक अच्छी जागा जो मेरे नए सस्क्राइबर होंगे उनके लिए पीछे के पार्ड तो ग्याइज यह वेस्टियर और अभी तो पानी पूरा सुग गया इधर उदर तक है तो अभी अपन पहले नीचे उतरेंगे पर उसके बाद बनाएंगे थोड़ा वीडियो तो ग्याइज अभी अपन नीचे तो आगे है और नीचे के अजन अब कि पूरा जंगल है और जब भारिस का टाइम रहते है तब यहां तक पानी आता और यह पता नहीं यह कैस यह कैसे लिए पत्तर लगाए के किसलिए लगए पथर यह भी पता नहिंद लेकिन अच्छा है क्योंकि यह तक भी पानियाद है और यह ऐसा कुछ तो है डबलु बोलके नाम मतलब इसका नाम है West wear जो तो इसा है यह पुरा डबल है और अभी पूरा पानी सुख गया इधर का और यह जगह जंगल के पूरे गोल गोल है मतलब पूरा राउंड पर है तो आपको दिखा दो पूरा जंगल आगे से और पीछे से भी पीछे भी आप देख रहे होंगे कि जंगल और मेरा आगे भी जंगल है और उद्धर भी जंगल है चारो सेट जंगल है जंगल है तो गाई जंगल में भी कभी कभी शेर आता है लेकिन अब भी तो नहीं आएगा क्योंकि इदर पानी एक भी नहीं है और और क्या बता जितना बता उतना कम यह इस जगे के बारे में और इस सेट भी पूरा जंगल है और उदर उदर भी जंगल है तो उदर कुछ नहीं गया इस पूरा जंगल सुग गया इदर का क्योंकि इदर वह पांजड़ी बने है इसलिए पूरे जाड़ सुग जाते तो फिर बारिस के टाइम पर यह पूरा हरा भरा हो जाता है एक बार और लेकिन अब तो कूज भी नहीं है मतलब आपको ऐसे दिकाने के लि तो गाइज अपन इंडिंग तक तो आ गया अभी और यह लास्ट वाली दिवाल जब अपना आगे चलेंगे इधर से तो हो गया पूरा देखकर हाथ भी दुखाई देरा क्योंकि अपने स्टैंड बहुत चोटा है और लेकर अपन किदर घूम भी नहीं सकते हैं मतलब घूम सकते हैं लेकिन अगर अच्छी जगा रही किदर बाहर जाने को अगर मिलेगा तो स्टैंड लेकर जाने के लिए तो गाइज यह था इसा वेस् हो जाता था अभी निकालेंगे अपन थंबल थोड़ा थोड़ा फीचे जाकर तो गाइज जैसे पूरे डबलो वह सबसे एक दो तीन चार पात छे साथ आट नो दस ऐसे दस ऐसे साब जैसे बना करें उसको अभी आप डबलो भी बोल सकते हो कुछ भी बोल सकते हो अपने अभी होने लगेगा थोड़े दिर में अभी अपन चलेंगे क्योंकि ज्यादा दूर मतलब ज्यादा दे रूकना इदर अच्छी बतने है क्योंकि जगा की एक एक राज है जो आपको बताने वाला हो तो जो नए लड़के रहते हैं वो इदर इस इदर तेरने के लिए आते और जिसको त्यारना नहीं आता है वो भी चला आता है तो जो यह मेरे पीची की जगा है उसके पीचे बहुत ज्यादा पानी रहते है और उदर से जम डालते है फिर उसके बाद उधिर आठक जाते क्योंकि उस सेट बहुत बड़े-बड़े पत्तर भी है तो अभी वह आप आपको दिखाता हो फिर आपको वह बात समझाता हो त्यूंकि आप इससे समझ में नहीं आए कि आपको यह अभी नए नए पाहरा भी बना रहे इधर और यह नाली जो पूरे पहाड से पानी आता है तो इस नाली से इधर आ जाता है तो आपना आगे चलेंज उपर इधर इ वाला हो त्याई विशे उदर याओ तो गैज अभी उद्पर आपको जो दिखाने वाला था जागा इसलिए ने दिका सब्सक्राइब उदर इत्व कपल है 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 उदका चालु होंगा खुछ तो भी टो इसलिए अपन जा सकी उदर किसी दिन दुसरी दिन आएंगे अपन ऑ वो जगा दिखाने वालों तो मतलब उठ जगा की एक मतलब एक बुरी बात ही कि उठ जगा हर एक साल एक नहीं तो एक लड़का मर जाते है उठ उठ जगा तो इसलिए ज्यादा शाम के टाम इदर रहना अच्छा भी नहीं है घरवालों ने तो पहले ही बता के रख देते हैं अजर सुमसन जगे पर अभी इस टाइम पर नहीं जाने देते हैं और ले बोला घरवालों को उनके आता अभी थोड़ी देर में इसलिए आया लेकिन उनका ही काम चाले है अभी उठ दिन भी जो ट्याम का व्लॉक था इस दिन में मच्ची लाने आया था इस दिन भी इसी टाइम पर दो कपल इधर ही आ रहे इसलिए अपन भी क्या कर सकते हैं उनको भी डर नहीं है तो गाइज अभी अपन लग गए अपने राश्ते पर तो गाइज आट नो तारिक को अपने को बाहर गाव जाने का है और वह भी दोस की शादी है मिद्श की शादी इसलिए मतलब उतर जाना और अपने को अपना इक्साम भी भरना है इसलिए अपने पूरा अंदेरा हो गया और अभी चलेंगे अपन घर उसके बाद उसके बाद कुछ नहीं है अपन होली के बाद जाएंगे जब होली जला तब देखेंगे अब आगे मिलेंगे तो गाइज ऐसी बोड़ी पिट्टी है हमारे इधा और बोड़ी पहले ही जल गहीं और अभी हम लेट आए और इदर साइट सेड में पूजा करने के लिए लोग आगे तो अब अपना फेस तो नहीं दीगा सकता है अब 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 एक लोग आते इधर से हमारे कॉलनी से फिर इधर आकर फुजा हो जागीन करते हैं तो गाइज अभी अपना व्लॉग यहीं खतम करते हैं और मिलते हैं अपन कल एक और नए व्लॉग के साथ